ये जेड का पौधा मेरा पहला पौधा था जिसको मैं लेके आई थी। ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा था, लेकिन कुछ दिनों पहले गिलहरी ने इसकी सारी ब्रांचेस काट दी। उन टूटी हुई ब्रांचेस को मैंने उठा लिया और प्रोपगेट कर लिया ताकि मैं इससे और ज़्यादा पौधे बना सकूँ। जेड को प्रोपगेट करने के लिए हेल्दी कटिंग्स के अलावा हमें चाहिए एक वेल ड्रेनिंग सॉइल मिक्स, जिसमें हम लेंगे गार्डन सॉइल, थोड़ा सा रेत, कोकोपीट और थोड़ा सा मात्रा हम खाद की लेंगे। अब हम इस बने हुए सॉइल मिक्स को एक छोटे पॉट में भर देंगे जिसमें ड्रेनेज होल्स भी होंगे और अब इन कटिंग्स को हम पोक कर देंगे मिट्टी के अंदर। एक से दो महीने में इन कटिंग्स में जड़ें आ जाएँगी और ये अपने आप एस्टेब्लिश हो जाएँगी। अगर आपके पॉट क्राउडेड है या फिर आपका पौधा रूट बाउंड है तो आप इन कटिंग्स को बड़ा पॉट भी दे सकते हैं। रिपोर्टिंग करने के लिए जनवरी महीने के आखिरी दिन और फरवरी का महीना सुटेबल होता है। जेड एक सक्यूलेंट है, इसलिए इसको कम से कम पानी चाहिए और पूरे दिन की ब्राइट धूप चाहिए ताकि ये अच्छे से ग्रो कर सके।